हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और साथ ही साथ हेल्दी रेसिपी। ये है khattabhaji के फूल। आपने khattabhaji तो बहुत खाई होगी, आज हम बनाएंगे khattabhaji के फूल के साथ एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी chutney. तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम khattabhaji के फूल लिए हैं और ये है आधा कटोरी सफ़ेद तिल। आप चाहो तो आधा कटोरी मूंगफली भी यूज़ कर सकते हो। हरी मिर्च, 3 टमाटर, नमक स्वाद अनुसार, तेल और ये है तड़का लगाने के लिए करिया पत्ती, थोड़ा सा हींग, जीरा, हल्दी, सूखी लाल मिर्च, सरसों और थोड़ा सा चना दाल और उड़द दाल। ये बहुत ही कम चीज़ों में बनेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी रहेगा और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो ये है khattabhaji का फूल। इसे हमें इस तरीके से साफ़ करना है। हमें ये जो फूल है इसकी पंखुड़ियाँ लेनी है और इसके अंदर का जो हरा वाला बीज है इसे हमें यूज़ नहीं करना है, बस पंखुड़ियों को यूज़ करना है। मैं आपको एक और छिलके दिखा रही हूँ। ये khattabhaji का फूल है, इसकी ये जो पंखुड़ियाँ है इसे हमें अलग करना है। पिंक वाला जो पार्ट है इसको हम यूज़ करेंगे और ये जो ग्रीन वाला पार्ट है इसे हम यूज़ नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग सारा फूल क्लीन कर लेते हैं। फूल की पंखुड़ियाँ अलग कर लिया है और बीज अलग कर लिया है। इन बीजों को अब मैं हटा दे रही हूँ क्योंकि इसका कोई यूज़ नहीं है। अब इन फूलों को मैं अच्छे से वॉश कर रही हूँ। वॉश करके अब हम इसे यूज़ करेंगे। अभी मैंने फूलों को वॉश कर लिया है। उसके बाद मैंने रखा है एक पैन, इसमें मैं डाल रही हूँ तिल्ली, सफ़ेद तिल्ली डालकर इसमें हमें थोड़ा सा जीरा भी डालना है, अराउंड 1 टीस्पून जितना डालकर इसे हम अच्छे से धीमे आंच पर भुनेंगे। जैसे कि मैंने पहले बताया, तिल की जगह आप चाहो तो आधा कटोरी मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हो। अगर दोनों भी नहीं यूज़ करोगे तभी भी इसकी chutney बहुत टेस्टी रहेगी और हेल्दी भी रहेगी। अब तिल्ली अच्छे से भुन गया है, मैं इसे निकाल रही हूँ। अब सेम उसी कढ़ाई में मैंने अराउंड 2 चम्मच तेल डाला है और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च। डालकर इसे हमें अच्छे से भुनना है। उसके बाद 3 टमाटरों को मैंने काट के इसमें डाल दिया है। टमाटर मैंने थोड़े बड़े टुकड़ों में ही काटा है। अब टमाटर को मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। जैसे टमाटर थोड़ा सा गल जाए उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी अराउंड हाफ टी स्पून डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इन फूलों में कई ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। विटामिन सी से भरपूर है। इसे खाने से हमारे शरीर में आयरन की कमी दूर होती है, पेट के लिए अच्छा है, हमारा इम्यून पावर भी बढ़ता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ धुले हुए फूल। डालकर इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है, ना ही बहुत ज़्यादा हाई है और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो है। इसे अच्छे से मिक्स करना। ये फूल बहुत ज़्यादा जल्दी पक जाते हैं।
और पैन में भी चिपकते हैं, इसलिए इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से पकाना है। अब मैं ढक कर इसे दो तीन मिनट तक पका रही हूँ। ये फूल बहुत ही ज़्यादा जल्दी पक जाते हैं, इसलिए हमने पहले टमाटर डाला है। जब टमाटर थोड़ा सा पक गया उसके बाद हमने फूल डाला है। अब इसमें मैं अच्छे से मिक्स करके नमक डाल रही हूँ, एक छोटा टीस्पून जितना। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल सकते हैं। नमक डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके दो मिनट या तीन मिनट तक हम और पकाते हैं, ताकि ये जो थोड़ा सा टमाटर कच्चा है वो अच्छे से पक जाए। ये चटनी दो दिन तक ख़राब नहीं होती है। फ्रिज में रख के आप इसे वन वीक तक भी यूज़ कर सकते हैं। अब दो मिनट बाद हमारे टमाटर और फूल एकदम अच्छे से पक गए। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने रख दूँगी। अभी मैंने लिया मिक्सी का जार, इसमें मैं डाल रही हूँ भुने हुए तिल। जैसे कि मैंने पहले बताया, तिल की जगह आप मूंगफली भी यूज़ कर सकते हो। अब मैंने इसे दरदरा ही ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर और फूल का पेस्ट। ध्यान रहे ये थोड़ा ठंडा होना चाहिए। इसमें मैंने प्याज का यूज़ नहीं किया है। अगर आपको प्याज डालना है तो जब हमने हरी मिर्च डाल के भुना था उसी समय आप एक प्याज को भी काट के डाल सकते हो। अब इसे अच्छे से मैंने ग्राइंड किया है, बट थोड़ा सा और ग्राइंड होना बचा है, तो मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसे एक बार और ग्राइंड कर रही हूँ। तड़के में भी मैं लहसुन का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आपको लहसुन का फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप तड़के में लहसुन का यूज़ कर सकते हो। अब ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है, इसे मैं निकाल रही हूँ सर्विंग बाउल में। ये फूल बहुत ही रेयर मिलते हैं, जब भी मिले आप इसे खाने में ज़रूर यूज़ करना, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। अब तड़के के लिए मैंने रखा है तड़का पैन, उसमें मैंने डाला एक टीस्पून ऑयल और वन बाय वन तड़के की सारी चीज़ें मैं इसमें डाल रही हूँ। उसके बाद इस तड़के को मैं डालूँगी चटनी के ऊपर। ये चटनी आप भी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, share और subscribe ज़रूर करें। Thank you.